Hello everyone, welcome to the video. आज के वीडियो में हम एक्सरसाइज 14.1 के क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। ये जो क्वेश्चन है ये ओल्ड NCERTs में 14.1 में दिया गया है और जो न्यू NCERTs हैं वहाँ पे 8.1 में दिया गया है। हमारा क्वेश्चन है factorise the following expression. Question number 1 में यहाँ दिया गया था Factorise द फॉलोइंग टर्म्स और यहाँ पे दिया गया है एक्सप्रेशन। तो इसमें डिफरेंस क्या है कि जब बात टर्म्स की होती थी तो वहाँ पे दो वैल्यूज़ दी जाती थी या दो टर्म्स दी जाती थी, जैसे two x comma four x Y, तो वहाँ पे उनके बीच में कॉमा होता था और वो दोनों अलग अलग होती थी। यहाँ पे एक्सप्रेशन की बात की गई है। एक्सप्रेशन यहाँ पे कैसे बना, इन दोनों टर्म्स के बीच में कोई भी कॉमा नहीं है, इनके बीच में प्लस या माइनस का साइन है, जिससे ये एक एक्सप्रेशन बन गया। तो ये डिफरेंस होता है एक्सप्रेशन और टर्म्स में। तो शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने कहा था कि जो हमारा पास यहाँ पे पहला टर्म है इसे हम लिखेंगे सेवन एक्स और इसके factor निकालेंगे। तो इसके factor निकल जाएंगे सेवन मल्टीप्लाई एक्स, 42 के factors हो जाएंगे। यहाँ पे ये इवन टर्म है तो हम 2 से स्टार्ट करेंगे। अब 2 से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, हमने लास्ट वीडियो में पढ़ लिया था, आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। क्योंकि ये एक इवन टर्म है, इसके नॉर्मली हम क्या करते हैं कि इनका एलसीएम लेते हैं। एलसीएम लेंगे हम इस फॉर्म में कि 42, यहाँ से 2 से स्टार्ट करेंगे, टू टू ज़ार फोर, टू वन ज़ार टू। उसके बाद ये 2 से नहीं जाएगा क्योंकि लास्ट में 1 है, तो हम करेंगे थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, उसके बाद सेवन वन ज़ार सेवन। इस तरीके से हम एलसीएम लेते हैं और इसके factor लिखते हैं। जब एलसीएम बार बार लेते हैं या बार बार उसकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाती है तो हमें पता है यहाँ पे ये 2 है, ये एक इवन नंबर है, तो हमें 2 से ही एलसीएम स्टार्ट करना है। तो फिर हम आगे factor पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो टू थ्री ज़ार सिक्स, सिक्स सेवन ज़ार फोर्टी टू, इस तरीके से हम इनके factor लिखते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि कॉमन factor क्या है। सबसे पहले यहाँ पे कॉमन factor है 7, तो यहाँ हम लिखेंगे सबसे पहले 7 जो हमारा कॉमन factor है। उसके बाद अब यहाँ पे क्योंकि कॉमन नहीं है, ये एक एक्सप्रेशन है, तो हमें जो वैल्यू तो जो factor बच गए उन्हें भी लिखना है। तो ऊपर वाली वैल्यू में यानी सेवन एक्स में क्या मिल गया हमारे पास, एक्स, साइन है आगे माइनस का तो हम माइनस लगाएंगे, उसके बाद टू थ्री ज़ार सिक्स। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा और यही जो है seven x minus forty two के factor होंगे। अब factor का क्या मतलब होता है, factor का मतलब होता है किसी एक एक्सप्रेशन को दो एंटिटीज़ में तोड़ देना या डिवाइड कर देना, क्योंकि हमारे पास पहली एंटिटी हो गई 7, दूसरी हो गई एक्स माइनस सिक्स। जब इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो ओरिजिनल फॉर्म हमें वापस मिल जाएगी सेवन एक्स माइनस फोर्टी टू। तो अब सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, six p minus twelve q. तो सबसे पहले सिक्स पी के factor, ये भी इवन नंबर है, तो two multiply three, two three ज़ार सिक्स मल्टीप्लाई पी। उसके बाद है ट्वेल्व क्यू, तो twelve two multiply two four, four multiply three twelve multiply q. अब यहाँ पे कौन कौन से factor सेम है, 2 एंड 3, टू एंड थ्री तो हमारे जो factors में आएंगे हम लिखेंगे टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स। अब ये सिक्स कैसे आया, सिक्स को हमने टू मल्टीप्लाई थ्री कर ला, सिक्स को हमने टू मल्टीप्लाई थ्री करके डायरेक्टली लिख लिया, जो कि हमारे पास कॉमन यहाँ पे factor है। अब हम ब्रैकेट में लिखेंगे वो factor जो हमारे पास बच गए। यहाँ बच गया p, उसके बाद साइन है माइनस का तो हम लगाएंगे माइनस, उसके बाद टू क्यू। इसे वेरीफाई करने के लिए six multiply P six P, minus का sign minus six multiply two twelve और क्यू आ गया। तो इस तरीके से हमने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन कर लिए। अब हम थर्ड क्वेश्चन करेंगे। अब है हमारे पास next part seven A square plus fourteen A. तो इसे भी हम वैसे ही सॉल्व करेंगे। लिखेंगे सबसे पहले सेवन ए स्क्वायर, इसके factor आ जाएंगे seven multiply A multiply A. A दो बार हमने इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पे ए स्क्वायर है। उसके बाद फोर्टीन ए, तो टू क्योंकि ये इवन टर्म है तो two multiply seven, two seven are fourteen multiply A, तो इसमें कॉमन factor आ गया सेवन ए सेवन ए। तो सबसे पहले कॉमन factor को बाहर लिख लिया हमने सेवन ए। अब हमारे पास क्या बच गया, ए प्लस टू। तो हमारा आंसर आ गया सेवन ए ब्रैकेट में ए प्लस टू, और इसे कैसे पढ़ेंगे, seven A into A plus two. Next है हमारा fourth, minus sixteen Z plus twenty Z cube. तो सबसे पहले माइनस सिक्सटीन जेड के factor लिख लेते हैं। इवन टर्म है तो टू से स्टार्ट करते हैं, two multiply two four, multiply two eight, multiply two sixteen, two two ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, इस तरीके से मल्टीप्लाई सेवन। अब ध्यान देने वाली बात यहाँ ये है कि यहाँ पे लगा हुआ है माइनस, तो हम माइनस को क्या कर लेंगे, इस पूरी टर्म को एक साथ लिखने के बाद यहाँ बाहर की तरफ एक माइनस लगा लेंगे। नेक्स्ट है ट्वेंटी जेड क्यूब, तो ट्वेंटी को भी two multiply two multiply two four, four multiply five twenty, multiply Z multiply Z multiply Z. कुछ लोग जेड को जी भी पढ़ते हैं तो वो उनकी चॉइस है। तो हमारे पास यहाँ पे कॉमन factor क्या आ गए, टू टू और जेड जेड। तो हम यहाँ पे सबसे पहले कॉमन factor लिख लेते हैं टू इंटू जेड। फिर अब जो हमारे पास बच गया उन्हें हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे माइनस का साइन है तो इसे माइनस के साइन को लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे क्या बच गया, वो यहाँ पे एक और टू टू फोर, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे फोर, टू टू ज़ार फोर, फोर जेड। तो हमारे पास बच गया फोर और साइन है प्लस का तो लगाएंगे प्लस, उसके बाद five Z square, five Z square. तो हमारा आंसर आ गया four Z into minus four plus five Z square.
नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty L square M plus thirty A L M. तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी एल स्क्वेयर एम, इसके factor हो जाएंगे two multiply two four, four multiply five twenty, multiply L square, L square को हम लिखेंगे एल मल्टीप्लाई एल और एम। उसके बाद दूसरा थर्टी ए एल एम, इसके बन जाएंगे two multiply three six multiply five thirty, multiply A multiply L multiply M. तो इसमें कॉमन factor क्या आ गए, two two five five L और एल, साथ ही में एम एम। तो इन्हें हम बाहर लिख लेंगे। ये आ जाएगा two multiply five ten L M. अब हमारे पास कौन से factor बच गए, बच गया टू और यहाँ बच गया एल। तो हम यहाँ लिखेंगे टू एल, साइन है प्लस का, फिर लिखेंगे प्लस, यहाँ हमारे पास बच गया थ्री और ए, तो हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री ए। तो हमारा ये जो आंसर आ गया ये आ गया ten L M into two L plus three A. Next हमारा क्वेश्चन है five x square y minus fifteen x y square. तो यहाँ पे हम सबसे पहले फाइव एक्स वाई स्क्वेयर के लिखेंगे, फाइव एक्स स्क्वेयर वाई, इसके factor आ जाएंगे five into x into x into y. हमेशा लास्ट में मल्टीप्लाई वन होता है लेकिन वो हिडन होता है, ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट है फिफ्टीन एक्स वाई स्क्वेयर, ये लिखेंगे हम three into five into x into y multiply y. अब इसमें क्या क्या कॉमन है, इसमें कॉमन है फाइव फाइव एक्स एक्स वाई और वाई, तो इन्हें हम बाहर लिख लेते हैं। ये आ गया फाइव एक्स वाई। अब हमारे पास क्या बच गया, यहाँ पे बचा सिर्फ एक एक्स, तो एक्स लिख लिया, साइन माइनस का है तो माइनस लगाया, यहाँ बच गया थ्री, यहाँ बच गया वाई, तो हमने यहाँ लिख दिया थ्री वाई। तो हमारा आंसर आ गया five x y into x minus three y. Next question है ten A square minus fifteen B square plus twenty C square. तो सबसे पहले इनके factor लिख लेते हैं, टेन ए स्क्वेयर ये बन जाएगा two multiply five, two five ज़ार ten multiply a multiply a, fifteen b square, ये बन जाएगा three multiply five, three five ज़ार fifteen multiply b into b. किसी अगर डायरेक्टली ना लेना आ रहा हो तो वो एलसीएम लेके भी सॉल्व कर सकता है। नेक्स्ट है twenty c square, twenty two के टेबल से स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये इवन है, two multiply two four, four five ज़ार twenty into c into c. अब ये हमारे पास factor आ गए। अब हम इसमें कॉमन factors नोट कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ है टू, लेकिन टू सेकंड वाले में नहीं है, टू जो है फर्स्ट और थर्ड में ही है, तो टू को हम इग्नोर करेंगे या इसे काउंट नहीं करेंगे। नेक्स्ट है फाइव, फाइव फर्स्ट वाले में भी है, सेकंड वाले में भी है और थर्ड वाले में भी है। नेक्स्ट है ए, ए सिर्फ फर्स्ट में है, तो हमारे पास कॉमन factor क्या आ गया, सिर्फ और सिर्फ फाइव आ गया। तो जो factor बच गए उन्हें हम ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे। टू ए स्क्वायर, साइन है माइनस का तो माइनस लगाएंगे, थ्री बी स्क्वायर, साइन है प्लस का तो अब हम प्लस लगाएंगे, two into two four, four c square. तो हमारा आंसर आ गया five into two a square minus three b square plus four c square. तो अब हम जाते हैं, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये है माइनस फोर ए स्क्वायर, तो यहाँ पे भी सबसे पहले हम माइनस फोर ए स्क्वायर, इसे कैसे लिखेंगे, माइनस का साइन बाहर, two multiply two four multiply a multiply a, उसके बाद है फोर ए बी, इसे लिखेंगे two multiply two four into a into b, उसके बाद है minus four c a, minus का साइन बाहर, ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे two into two into c into a. तो अब हम नोट करते हैं कि इसमें कॉमन क्या-क्या आ रहे हैं। सबसे पहले है टू, इसमें भी है टू और थर्ड वाले में भी है टू, यानी factor में टू तो आएगा ही। उसके बाद सेकंड टू, सेकंड और ये भी है इंटू टू, उसके बाद ए भी कॉमन है, ए भी कॉमन है, ए भी कॉमन है, इंटू ए, तो ये टू टू ज़ा फोर, तो हम इसे लिखेंगे फोर ए। अब हमारे पास क्या बच गया, यहाँ बच गया फर्स्ट वाले में सिर्फ ए, तो हम यहाँ लिखेंगे माइनस का साइन का ध्यान रखना है, माइनस ए, साइन है अगला प्लस का, यहाँ बच गया ए बी, ए बी, अब है माइनस का साइन, यहाँ पे भी हमने बाहर निकाल के रखा है, यहाँ आ जाएगा सी। तो हमारा आंसर आ जाएगा four a into minus a plus ओ सॉरी, यहाँ पे b ही आएगा, क्यों? क्योंकि ए तो हमने हमने काउंट कर लिया है। तो minus A plus B minus C, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो अब हमारे पास बचे हैं लास्ट के दो क्वेश्चंस, इन्हें हम ट्रिक के हेल्प से भी कर सकते हैं और जो हमारा नॉर्मल मेथड है उससे भी कर सकते हैं। तो जिन्होंने कल की वीडियो देखी है वो जानते हैं कि ट्रिक क्या है। तो हम क्या करते थे, हम देखते थे सबसे पहले है यहाँ पे x, यहाँ पे भी है x, यहाँ पे भी x। तो x की सबसे कम पावर क्या है, सिंपल x की पावर वन है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे x। नेक्स्ट है y, यहाँ पे है वाई स्क्वायर, यहाँ पे है y, तो y की सबसे कम पावर क्या है, यहाँ पे आनी चाहिए y। उसके बाद z, z, z square, यानी बाहर जो आएगा ब्रैकेट के वो एक्स वाई जेड आएगा। तो हमारे पास और क्या बच जाएगा अंदर की तरफ, हमारे पास यहाँ पे जब हमने एक x ले लिया है तो हमारे पास सिर्फ यहाँ पे बचेगा एक x, यहाँ पे तो वाई जेड ऑलरेडी आ चुका है, यहाँ से x आ चुका है, यहाँ से एक y एक्स्ट्रा है जो ये स्क्वायर का है, तो यहाँ पे y आएगा, z ऑलरेडी आ चुका है, प्लस यहाँ से x आ चुका है, यहाँ से y आ चुका है, यहाँ से एक z आ चुका है। तो हमारा आंसर आना चाहिए x y z into x plus y plus z. तो इसे अब सॉल्व करते हैं फैक्टर मेथड से। सबसे पहले है एक्स स्क्वायर वाई जेड, तो हम लिखेंगे x into x into x into y into z. Next है एक्स वाई स्क्वायर जेड, इसे हम लिखेंगे x into y into y into z. Third है हमारा एक्स वाई जेड स्क्वायर, इसे लिखेंगे x into y into z into z. अब इसमें जो कॉमन है उसे हम बाहर लिख लेंगे। सबसे पहले x से शुरू करते हैं, यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी x है, तो x हमने बाहर लिख लिया। उसके बाद दूसरा x, लेकिन बाकी कहीं पे दूसरा x नहीं है तो हम इसे काउंट नहीं करेंगे, इन दोनों को हम काउंट नहीं कर रहे। नेक्स्ट है y, y यहाँ पे भी है, सेकंड में भी है, थर्ड में भी है, तो y भी हम बाहर लिख लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे z, z सेकंड में भी है, थर्ड में भी है, तो हमने जो भी इनके कॉमन थे वो सभी हमने बाहर लिख लिए। अब ब्रैकेट के अंदर हम वो लिखेंगे जो हमारे पास वैल्यू बची हुई है। एक एक्स्ट्रा लिख दिया था उसके लिए, सॉरी। अब आ, यहाँ पे एक एक्स एक्स्ट्रा लिख दिया गया था। अब हम लिखेंगे जो वैल्यू हमारे पास बची हुई है। सबसे पहले हमारे पास बचा है x, उसके बाद साइन, फिर हमारे पास बचा है y, फिर से साइन प्लस का, और हमारे पास बचा है z। तो हमारा आंसर आ गया x y z into x plus y plus z. तो यही हमने ट्रिक से भी निकाला था without using any pen pencil, तो हमारे पास आंसर आ गया। सेम करते हैं नेक्स्ट वाला सॉल्व। अब इसे भी ट्रिक से किया जा सकता है। अब जैसे यहाँ पे है ए और इसे भी ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ए है लेकिन किसी भी बाकी दूसरी टर्म में ए नहीं है, तो यानी ए कॉमन factor में नहीं आएगा। उसके बाद है यहाँ पे है एक्स, यहाँ पे भी है एक्स, यहाँ पे भी एक्स है, और एक्स की सबसे कम पावर है वन, तो यहाँ हमने लिख दिया एक्स। वाई वाई वाई, तो यहाँ पे भी आया वाई। जेड सिर्फ यहाँ थर्ड टर्म में है तो हम इसे नहीं लिख रहे। तो हमारे बाहर जो factor आने चाहिए वो आने चाहिए एक्स वाई। तो हमारे पास अंदर कौन सी वैल्यू बच जाएंगी, एक बच जाएगा ए, यहाँ पे एक एक्स बाहर है एक अंदर है, तो हम यहाँ लिखेंगे एक्स, वाई ऑलरेडी बाहर है तो हमारी वैल्यू ख़त्म हो गई, प्लस बी, एक्स ऑलरेडी बाहर है, एक वाई ऑलरेडी बाहर है, तो यहाँ पे आएगा Y plus C, X already बाहर है, वाई भी बाहर है, बच गया जेड। तो हमारा आंसर आना चाहिए X Y into A X plus B Y plus C Z. अब इसे सॉल्व करेंगे, ए एक्स स्क्वेयर वाई, इसे ओपन करेंगे तो बन जाएगा A into X into X multiply Y. उसके बाद बी एक्स वाई स्क्वेयर, ये बन जाएगा B into X into Y into Y. Third है हमारा C X Y Z, C into X into Y into Z. अब हमने सभी के factors को ओपन कर दिया है। अब इसमें अब इसमें से हम कॉमन वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ सिंपल ए, यहाँ ए जो है सिर्फ फर्स्ट वैल्यू में है तो हम ए को नहीं अब नोट करेंगे। आगे है एक्स, एक्स और एक्स, तो एक्स को हमने बाहर लिख दिया। उसके बाद एक और एक्स है लेकिन बाकी टर्म्स में ये नहीं है। उसके बाद आ गया वाई, वाई और वाई, तो एक्स और वाई हमने बाहर लिख दिया। अब जो वैल्यूज़ बची उन्हें हम ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे। ए एक्स, उसके बाद साइन है प्लस का, बी वाई, उसके बाद साइन है प्लस का और सी जेड। तो हमारा आंसर आ गया X Y into A X plus B Y plus C Z. यही हमने ट्रिक से भी निकाला था और सॉल्व करके भी निकाल लिया। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.